हेलो एवरीवन, आज हम लोग बात करने वाले हैं Bihar police एग्जाम 2024 जो कि 7 अगस्त और 11 अगस्त को हो चुका है। अभी जो आपको देखते हैं जो अभी होने वाला एग्ज़ाम 18 अगस्त को होने वाला है, तो ये 18 अगस्त वाले एग्ज़ाम के आगे और 18 अगस्त में जिनका एग्ज़ाम है उनके लिए इम्पॉर्टेंट वीडियो होने वाला है, क्योंकि ये महामैराथन है। साथ ही इसमें हम लगभग लगभग थाउजेंड क्वेश्चन करवाएंगे, एक हज़ार क्वेश्चन करवाएंगे और ये लेवल वाइज रहेगा। यानी ये जो वीडियो है ये लेवल ज़ीरो है, यानी हंड्रेड क्वेश्चन लेवल ज़ीरो का रहेगा। फिर उसके बाद का जो हंड्रेड क्वेश्चन होगा लेवल वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन, ऐसे ऐसे हर लेवल पे हंड्रेड क्वेश्चन आपको मिलते जाएंगे। हंड्रेड तक या नाइन्टी प्लस क्वेश्चन मिलते जाएंगे, जिससे कि आपको लास्ट में जो टोटल लेवल टेन तक हम करवाने वाले हैं, यानी लेवल टेन तक रहेगा। और ये लेवल टेन में लगभग लगभग आपको टोटल कितने क्वेश्चन मिल जाएंगे, थाउजेंड क्वेश्चन मिल जाएंगे। और ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि कहीं ना कहीं एकदम Bihar police का जो एग्जाम होने वाला है कांस्टेबल का, उसमें बिल्कुल आ सकता है। यानी हम ऐसा कह सकते हैं ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आपको एकदम पढ़ के जाना इंपॉर्टेंट कहलाएगा। अब देखिए, चलिए हम लोग टाइम को वेस्ट ना करते हुए स्टार्ट करते हैं, क्योंकि ये Bihar police एग्जाम का 24 का है, आपको डेली मिलेगा। हम कह रहे हैं कि 18 अगस्त तक हम ट्राई करेंगे कि आपका टोटल 1000 क्वेश्चन आपका पोस्ट हो जाए। तो आप लोग अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर अच्छा लगे तो लाइक करें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएं कि जिससे कि हमारा नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिल सके। और अगर कुछ भी कुछ प्रॉब्लम हो तो बिल्कुल कमेंट में बताएं, उसको हम लोग सुधारने की ट्राई करेंगे। देखिए ये Bihar police एग्जाम 2024 का जो क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन क्या बोल रहा है, पहला क्वेश्चन देखिए बोल रहा है बिहार की राजधानी कौन सी है। तो बिहार की राजधानी आप लोग को पता है कि बिहार की राजधानी क्या है, पटना। ये देखिए पहला क्वेश्चन मैंने लेवल ज़ीरो है, ये सबसे हल्का क्वेश्चन रहेगा, सबसे इजी क्वेश्चन रहेगा, लेकिन ये कहीं ना कहीं बहुत खतरनाक क्वेश्चन है, आपको पता होना चाहिए। अब देखिए भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है, तो भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल कितने वर्षों का होता है, पाँच वर्ष का होता है, आपको पता होना चाहिए। अच्छा चलिए नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन क्या बोल रहा है, भारत के पहले प्रधानमंत्री कौन थे। तो पहले प्रधानमंत्री फर्स्ट क्या प्रधानमंत्री का प्राइम मिनिस्टर का बात किया जा रहा है, तो कौन थे, आपको याद रखना है जवाहरलाल नेहरू, जवाहरलाल नेहरू। तो आपको जेएल नेहरू याद रखना है, ठीक है ना, जवाहरलाल नेहरू ये फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर थे। अब देखिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, गंगा नदी भारत के किस राज्य से निकलती है। तो यानी गंगा नदी का उद्गम पूछ रहा है, कौन सा राज्य है गंगा नदी का उद्गम, तो आपको याद रखना है उत्तराखंड से क्या वो निकलता है। तो आपको याद रखना होगा गंगोत्री ग्लेशियर से गंगा नदी निकलती है, वहीं बगल में यमुनोत्री है, यमुना नदी भी वहीं से निकलती है।
चलिए अब क्वेश्चन नंबर फाइव है, स्वतंत्रता संग्राम के नेता महात्मा गांधी का असली नाम क्या था? तो महात्मा गांधी का असली नाम आप लोग जानते होंगे, कमेंट में बताएंगे, मोहनदास करमचंद गांधी था, तो आपको याद रखना होगा। भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा राज्य का बात किया जाए तो राजस्थान है। ये देखिए लेवल जीरो है, ये लेवल जीरो है, यानी जीरो लेवल में भी मैंने वैसे क्वेश्चन रखा है जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, और लेवल वन में इससे हार्ड क्वेश्चन हो जाएंगे, लेवल टू में उससे भी हार्ड हो जाएंगे, लेवल थ्री में उससे भी हार्ड। जो भी Bihar police के लिए इंपॉर्टेंट है वो सारे बिहार कांस्टेबल के लिए जो इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन वो मैंने इस थाउजेंड जो क्वेश्चन है इसमें रखा है, तो आप लोग बिल्कुल चैनल पर बने रहिए, आपको बिल्कुल पता चलते चल जाएगा। अब देखिए सेवन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, भारत की राष्ट्रीय ध्वज में कितने रंग होते हैं? तो आपको पता होगा तीन रंग होते हैं, कौन कौन सा? केसरिया, सफेद और हरा, याद रखना है आपको। अब देखिए एट नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, विश्व का सबसे बड़ा महासागर कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा महासागर आपको याद होना चाहिए पैसिफिक ओशियन है, और ये आपको एकदम बहुत अच्छे से याद होना चाहिए। अब नाइन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, हिंदी भाषा की मातृक लिपि यानी कौन सा ऐसा लिपि है जो हिंदी भाषा में प्रयोग किया जाता है? तो याद रखना है क्या है, देवनागरी है, ठीक है। अब देखिए दसवां नंबर क्या बोल रहा है, भारत के कितने पड़ोसी राज्य, तो भारत का पड़ोसी राज्यों के बारे में बात कर रहा है, तो आपको याद रखना होगा टोटल हमारे पड़ोसी राज्य नौ हैं, लेकिन अगर भारत के साथ जिससे हम लोग स्थल सीमा साझा कर रहे हैं, स्थल सीमा साझा करने वाले कितने हैं, सात हैं। अगर स्थल और जल यानी स्थल प्लस जल यानी लैंड प्लस वाटर दोनों से साझा जो कर रहे हैं तो वो कितने हैं टोटल, नौ है, जिसमें आपको याद रखना चाहिए कौन कौन से हैं, पाकिस्तान है याद रखना होगा, अफगानिस्तान है याद रखना होगा, चाइना है याद रखना होगा, नेपाल है याद रखना होगा, फिर भूटान है आपको याद रखना होगा, म्यांमार है याद रखना होगा, और बांग्लादेश है आपको याद रखना होगा। तो एक दो तीन चार पाँच छः और सात यहाँ पे लैंड का मिल गया। तो अगर दो बच गया, कौन कौन से दो बच गए, तो आपको याद रखना होगा एक श्रीलंका है और दूसरा कौन सा है, आप मालदीव है, याद रखना है। श्रीलंका और मालदीव ये क्या है, जल से हम लोग का सीमा लगता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बिहार के पहले मुख्यमंत्री कौन है? तो बिहार के पहले मुख्यमंत्री का बात किया जाए तो श्री कृष्ण सिंह है। कौन है? श्री कृष्ण सिंह है। अब देखिए ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन कौन सा है, भारत के किस राज्य को सूरज कुंड के नाम से जाना जाता है? तो सूरज कुंड के किस नाम से जाना जाता है? तो हरियाणा के फरीदाबाद में है, याद रखना है सूरज कुंड, और हरियाणा को जाना जाता है क्या, राज्य को सूरज कुंड के नाम से, याद रखना है। तेरहवां नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, सत्यमेव जयते वाक्य कहाँ से लिया गया? तो आपको याद रखना है मुंडकोपनिषद से लिया गया है। कहाँ से? मुंडकोपनिषद। कभी-कभी क्वेश्चन का ऑप्शन में उपनिषद भी दे देता है, तो आपको याद रखना है उपनिषद यानी मुंडकोपनिषद से लिया गया है, ठीक है। क्वेश्चन में अगर आंसर में दे दे उपनिषद तो उपनिषद भी सही हो जाएगा, ठीक है।
फोर्टी नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, भारत में संविधान की कितनी अनुसूचियां हैं, यानी अनुसूचियों का बात किया जा रहा है, तो टोटल कितना है, बारह अनुसूची है, याद रखना चाहिए आपको। ये सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपसे छूट सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन ये लेवल जीरो है, सबसे इजी क्वेश्चन है, मैं बता रहा हूँ सबसे इजी क्वेश्चन है, मैं कंफर्म बता रहा हूँ। अगर थाउजेंड नंबर जो क्वेश्चन आप बनाएंगे उसके बाद आपको लगेगा कि नहीं सही में लेवल क्या होते चला गया है, हार्ड होते चला गया है। और ये टोटल Bihar police के पॉइंट ऑफ व्यू से बनाया गया है। चलिए फिफ्टी नंबर क्वेश्चन क्या है, भारतीय संसद की दो सदनों का नाम क्या है? तो भारतीय संसद की दो सदन लोकसभा और राज्यसभा। अगर चैनल को किसी ने सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए, क्योंकि इससे आपको नोटिफिकेशन भी समय पे मिल जाएगी, साथ ही हमारा मोटिवेशन भी इंक्रीज होगा बनाने के लिए वीडियोस। नेक्स्ट क्या है, फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, भारतीय संसद की दो सदनों के नाम क्या है? तो भारतीय संसद की दो सदनों का नाम आपको याद रखना लोकसभा और राज्यसभा। खैर अब देखिए सिक्सटी नंबर क्वेश्चन, विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो सबसे ऊंची चोटी का बात किया जा रहा है विश्व का। विश्व का जब भी आए तो आपको याद रखना है माउंट एवरेस्ट। और जब आपका भारत का पूछा जाए तो भारत का अगर आपको पता हो तो कमेंट में जरूर बताएं, कमेंट में बताएंगे भारत का कौन सा सबसे ऊंचा चोटी है। चलिए माउंट एवरेस्ट का हाइट आपको पता होना चाहिए आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस क्या है मीटर है, आपको याद रखना होगा, ठीक है। कभी-कभी आंसर में देता है आठ हज़ार आठ सौ पचास भी देता है, आठ हज़ार आठ सौ उनचास भी देता है, आठ हज़ार आठ सौ अड़तालीस भी देता है, तो तीनों क्या है सही मानिएगा, ठीक है। लेकिन जो देगा तो एक ही देगा, कोई अच्छे से देगा, ठीक है ना, वो आप करेक्ट कीजिएगा। सेवेंटी नंबर क्वेश्चन क्या है, भारतीय संविधान के निर्माता कौन थे? तो आपको याद होना चाहिए डॉक्टर भीमराव अंबेडकर थे। अब देखिए गांधी जी ने अपना पहला सत्याग्रह कहाँ किया था? तो पहला सत्याग्रह चंपारण में किया था, याद रखना है। कमेंट बॉक्स में बताएंगे क्या डेट है, याद रखना है क्या डेट है, आप यहाँ पे बताएंगे। इसका जो थर्ड फोर्थ डिजिट है वो क्या होगा। चलिए नाइनटीन नंबर क्वेश्चन, भारत के सबसे बड़े द्वीप का नाम क्या है? तो अंडमान और निकोबार द्वीप समूह है। अब देखिए ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, एशिया का सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो एशिया का सबसे बड़ा देश रूस है। चलिए अब अगर बात करें इक्कीस नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, ताजमहल किसने बनवाया था? तो आपको याद होना चाहिए किसने बनवाया था, शाहजहां ने बनवाया था। ट्वेंटी टू नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, महात्मा गांधी की मृत्यु कब हुई थी? तो आपको याद रखना है तीस जनवरी उन्नीस सौ अड़तालीस में। अच्छा जन्म का अगर बात किया जाए तो दो अक्टूबर याद रखना है एटीन सिक्सटी, याद बताएंगे कमेंट बॉक्स में, इसको जल्दी से कमेंट कीजिए, इससे आपको क्या हो जाएगा, प्रैक्टिस भी हो जाएगा और याद भी हो जाएगा। चलिए आगे का बताएंगे, क्या दो अक्टूबर के बाद एटीन सिक्सटी क्या था, नेक्स्ट बताएंगे, यहाँ पे जो डिजिट है फोर्थ डिजिट ये बताएंगे। चलिए भारत में कितने राज्य हैं? तो भारत में टोटल कितने राज्य हैं, ट्वेंटी एट राज्य हैं। अब देखिए ट्वेंटी फोर का क्या आंसर होगा, अहिंसा परमो धर्म का क्या अर्थ होता है? तो अहिंसा परमो धर्म का क्या अर्थ पूछ रहा है, तो अहिंसा सबसे बड़ा क्या है, धर्म है, यही इसका मतलब होता है। 25 नंबर क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो आपको याद होना हो 1885 में हुआ था, 1885 में हुआ था। तो चलिए कमेंट में बताएंगे कौन किया था। आपको मैं बता दूं कि ये ए ओ ह्यूम ने किया था। तो खैर मैंने बता दिया, कमेंट में ज़्यादा चीज़ पूछूंगा तो फिर आप लोग कैसे आंसर दे पाएंगे। बिल्कुल आप देते रहिएगा जिससे आपको याद रहेगा, ठीक है ना। कमेंट बॉक्स में लिखने पे आपको याद, कहीं पे लिखिएगा तो ज़रूर आपको याद रहेगा। 26 क्वेश्चन, सप्तऋषि कौन है? तो आपको याद होना चाहिए सप्तऋषि भारतीय पौराणिक कथाओं में सात महान ऋषि के बारे में बताया जाता है। चलिए अब 27 नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान का सर्वोच्च न्यायालय कौन है? भारतीय संविधान का सर्वोच्च न्यायालय कौन है? सुप्रीम कोर्ट है। चलिए नेक्स्ट 28, भारत की स्वतंत्रता संग्राम में नमक सत्याग्रह कब हुआ था? तो नमक सत्याग्रह 1930 यानी 1930 में हुआ था, याद रखना है, दांडी मार्च के नाम से जाना जाता है। अब देखिए 29 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है? भारत का राष्ट्रीय खेल तो आपको पता होना चाहिए क्या है, हॉकी है। चलिए 30 नंबर क्वेश्चन, पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत किस वर्ष हुई थी? तो पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत आपको याद रखना है 1959 में हुई थी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ 31 नंबर क्वेश्चन, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी है? तो 8848 है। कितना है? 8848 मीटर है। अब देखिए 32 नंबर क्वेश्चन, बिहार में संतुलित विकास का प्रतीक कौन है? तो संतुलित विकास का प्रतीक का बात किया जाए तो कौन है? महात्मा गांधी हैं। अब देखिए 33 नंबर क्वेश्चन, राज्यसभा के सदस्यों की न्यूनतम आयु क्या हो? राज्यसभा के जब सदस्यों की बात की जाए तो न्यूनतम आयु कितना है? 30 वर्ष है। अब 30 वर्ष है, आप कमेंट में करेक्ट कीजिएगा क्या 30 है या 35 है किसका और 25 किसका, ये सारा बताइएगा आप लोग, ठीक है। 30 वर्ष है या नहीं आप कमेंट में बताइएगा। अब देखिए 34 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी नदी गंगा है, याद रखना है। गंगा का क्या है टोटल 25 25 याद होना चाहिए, क्या किलोमीटर, 2525 क्या किलोमीटर, एकदम कंठस्थ याद होना चाहिए। 35 नंबर क्वेश्चन, भारत में गणतंत्र दिवस कब मनाया जाता है? तो गणतंत्र दिवस कब? 26 जनवरी को मनाया जाता है। स्वतंत्र दिवस आपको पता होगा 15 अगस्त को मनाया जाता है। 36 नंबर क्वेश्चन क्या हो रहा है, भारतीय ओलंपिक संघ के अध्यक्ष कौन है? तो ओलंपिक संघ के अध्यक्ष पीटी उषा हैं अभी फिलहाल में। 37 का बात किया जा रहा है, भारतीय रेलवे की स्थापना कब हुई थी? तो भारतीय रेलवे की स्थापना कब हुई थी? अठारह सौ तिरपन में, 1853 में। आपको याद रखना होगा। इसके बाद एक रिवॉल्ट हुआ था 1857, आपको याद रखना होगा 1857 में एक बहुत बड़ा रिवॉल्ट हुआ था। अब देखिए 38, भारत की मुद्रा का प्रतीक क्या है? तो यहाँ पे रुपया, देखिए ऐसे बनता है प्रतीक, ये देखिए रुपया बन गया।
39 क्या है, महात्मा गांधी का किस आंदोलन को दांडी मार्च कहा जाता है? तो नमक सत्याग्रह वाले आंदोलन को क्या बोला जाता है? दांडी मार्च बोला जाता है। कब हुआ था? तो आपको ये याद होगा। अब देखिए 40 नंबर क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस का बात किया जाए तो कब मनाया जाता है? 8 मार्च को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस कब? 8 मार्च। अब देखिए 41 नंबर क्वेश्चन, भारतीय संविधान के धर्मनिरपेक्ष का क्या अर्थ है? तो धर्मनिरपेक्ष का अर्थ है धर्म से अलग, यानी किसी धर्म के सपोर्ट में नहीं। क्या धर्मनिरपेक्ष यानी किसी धर्म के सपोर्ट में नहीं, यानी धर्म के निरपेक्ष क्या, कैसे धर्मनिरपेक्ष, यानी किसी भी तरीके से सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक और ये सब के अकॉर्डिंग धर्म को कोई भी ऐसा चीज नहीं है जो उसको मानता हो, यानी सामाजिकता के अकॉर्डिंग भी, धार्मिक अकॉर्डिंग, यानी अगर आर्थिक के अकॉर्डिंग बात करें तो किसी भी धर्म से ना जुड़ा। अब देखिए यानी धर्म, यानी धर्म निरपेक्ष का मतलब कोई भी अगर देश अगर धर्म निरपेक्ष है, इसका मतलब ही है कि वो किसी भी स्पेशल किसी एक धर्म को नहीं मानते हैं, बस ये जानना है आपको। 42 नंबर क्वेश्चन, बिहार का राजकीय फूल कौन सा है? तो बिहार का राजकीय फूल कौन सा है? गेंदा है, याद रखना है। गेंदा क्या है? राजकीय फूल है। 43, भारत का सबसे बड़ा पक्षी कौन सा है? तो आपको याद रखना होगा ग्रेट इंडियन बस्टर्ड क्या है? जमीन पर रहने वाला सबसे बड़ा पक्षी है। अब देखिए 44, भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? तो 22 हैं। देखिए कुछ लोग बोलेंगे शुतुरमुर्ग, मैंने किस लिए बोला है ग्रेट इंडियन बस्टर्ड, आप लोग कमेंट में जरूर बताएंगे। भारतीय संविधान में कितने भाग हैं? तो कितने भाग हैं? 22 भाग हैं, आपको याद रखना होगा। अब देखिए भारत में प्राचीन सभ्यता की खोज कब हुई थी? तो कब? 1920 के दशक में हुई थी। कब हुई थी? 1920 के दशक में हुई थी। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए लेवल जीरो का अब आ गए हम लोग 46 नंबर क्वेश्चन पे आ गए हैं, ये भी लेवल जीरो ही है। अगला जो स्लाइड अब आएगा तो आपके लिए कौन कौन सा होगा, लेवल 1 का होगा, जो कि मैं अगले दिन अपलोड जरूर करूंगा। अब देखिए 46 नंबर क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा डैम कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा डैम भाखड़ा नांगल डैम, कितना है उसका हाइट अगर बात करें तो 225 यानी 225 क्या मीटर। अच्छा कहाँ पे? हरिना, हरियाणा सॉरी आपको हिमाचल प्रदेश और पंजाब के क्या बीच में यानी जुड़ा हुआ है, दोनों के पास है बॉर्डर पे, ठीक है। अब देखिए 47 नंबर क्वेश्चन, कोहिमा की लड़ाई कब हुई थी? तो कोहिमा की लड़ाई कब हुई थी? 1944 में पूछी गई थी। बार बार पूछ लिया जाता है कि कोहिमा की लड़ाई कब हुई थी, तो 1944 में हुई थी। 48 नंबर क्वेश्चन, महात्मा गांधी ने दांडी मार्च कब शुरू किया? तो दांडी मार्च कब शुरू किया? तो 12 मार्च 1930 को। खत्म कब किया? तो याद रखना है 6 अप्रैल 1930 को। चलिए अब आगे संसद की सबसे बड़ी सभा का नाम क्या था या क्या है, यानी क्या है? लोकसभा। याद रखना है, सबसे बड़ी सभा लोकसभा संसद की। अच्छे 50 नंबर क्वेश्चन, यहाँ 50 नंबर हमारा का क्वेश्चन पूरा होने वाला है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो बिल्कुल कर दे। अगर वीडियो अच्छा लग रहा है तो लाइक करें, कमेंट करें, जिससे कि हम लोग को आपके बारे में पता चल सके और साथ ही हम लोग को मोटिवेशन भी मिल सके। 50 नंबर क्वेश्चन, बिहार के प्रमुख पर्यटन स्थल कौन से हैं? तो आपको याद रखना है राजगीर, नालंदा और बोधगया क्या है, प्रमुख पर्यटन स्थल है। भारत में पहले राष्ट्रपति कौन थे? भारत में पहले राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, याद रखना है। दूसरे कौन थे, कमेंट में बताएंगे। 52 नंबर क्वेश्चन, जय हिंद का उद्घोष किसने दिया था, किसने बोला था? तो आपको याद रखना है सुभाष चंद्र बोस ने बोला था, याद रखना होगा। चलिए अब क्या बोल रहा है question, central board of secondary education यानी जिसको सीबीएसई की स्थापना कब हुई थी? तो आपको याद रखना है, देखिए 29 में स्थापना भी हुआ था, 29 भी आंसर देता है और 1962 भी देता है। तो आपको आज़ाद भारत के बाद का है और ये आज़ादी भारत का पहले का है, तो बस यही याद रखना। आपको याद रखना नॉर्मली 1929 ही याद रखना है, क्योंकि आज़ाद भारत के पहले का है और उसी समय क्या स्थापना किया गया था। अब देखिए 54 सप्तऋषि मेला कब आयोजित किया जाता है? तो याद रखना है हर 12 साल को क्या सप्तऋषि मेला का आयोजन किया जाता है। अब देखिए भारत का सबसे ऊंचा झरना कौन सा है? तो भारत का सबसे ऊंचा झरना कोचिकल झरना कहाँ पे पड़ता है? कर्नाटक में पड़ता है, आपको याद रखना होगा। चलिए नेक्स्ट क्या क्वेश्चन बोल रहा है, भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की पहली महिला स्वतंत्रता सेनानी कौन थी? तो आपको याद रखना है क्या, रानी लक्ष्मीबाई थी, आपको पता होना चाहिए। 57 नंबर क्वेश्चन, भारतीय सिनेमा का पहला रंगीन फिल्म, रंगीन कलर फिल्म का बात किया तो कौन सा था? तो किसान कन्या क्या था, सबसे रंगीन फिल्म था, आपको याद रखना है 1937 में बनाया गया था, तो आपको याद रखना होगा। 58 नंबर क्वेश्चन, स्वतंत्र भारत का पहला स्वतंत्रता संग्राम कब हुआ था? स्वतंत्र भारत का तो याद रखना 1857, सबसे पहला स्वतंत्रता संग्राम कब? 1857। अब देखिए स्वतंत्र भारत पूछ रहा है, इसका मतलब नहीं कि आजादी के बाद पूछ रहा है, ठीक है ना, स्वतंत्र भारत के लिए आपको याद रखना होगा, ठीक है ना। 59 नंबर क्वेश्चन, भारतीय संसद के दोनों सदनों के कुल सदस्य कितने होते हैं? तो दोनों सदनों के वैसे कुल सदस्य 543 प्लस 245 यानी टोटल 788 होते हैं, लोकसभा और राज्यसभा को मिला, लेकिन मैक्सिमम कितने हो सकते हैं? तो आपको 550 प्लस 250 याद रखना होगा। 550 किसका? लोकसभा का, और 250 किसका? राज्यसभा का। चलिए नेक्स्ट, भारत का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कौन है? तो भारत का सबसे बड़ा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कौन सा है? राजीव गांधी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। साथ ही ये कहाँ पे है? हैदराबाद में। आप बताएंगे दूसरा सेकंड नंबर पे कौन है, कमेंट में जल्दी से बताइए, जल्दी से, जैसे कि आप कंफर्म हो।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बोल रहा है, इकसठ नंबर क्वेश्चन 61, भारत का राष्ट्रीय फूल कौन सा है? तो भारत का राष्ट्रीय फूल कौन है? कमल है, आपको याद कर लीजिए। 62 नंबर क्वेश्चन, बिहार के किस प्रमुख शहर को मगध के नाम से जाना जाता है? तो आपको याद रखना होगा पटना प्लस गया को क्या, गया को किस नाम से जाना जाता है? तो मगध के नाम से जाना जाता है। तो यानी पटना और गया वाला क्षेत्र किसमें आता है? मगध वाले क्षेत्र में आता है। वैसे पटना भी आंसर करेक्ट है और गया के साथ भी है तो कोई दिक्कत नहीं है। भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? तो नालंदा विश्वविद्यालय आपको ही पता होगा, सबसे पुराना विश्वविद्यालय है। 64 नंबर, भारत के राष्ट्रपति की नियुक्ति कौन करता है? तो नियुक्ति कौन? संसद के दोनों सदनों के सदस्य करते हैं। अच्छा, इनको यानी कौन, राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलाना है? कमेंट में बताएंगे शपथ कौन दिलाता है। देखिए कमेंट में इसलिए मैं पूछ रहा हूं जिससे कि आपके पास कंसंट्रेशन भंग ना हो, यानी कंसंट्रेट होकर आप आंसर दे पाए। 65 नंबर क्वेश्चन, भारत की सबसे छोटी राज्य विधानसभा किस राज्य की है? तो आपको याद होना चाहिए किसकी है, सिक्किम की है। चलिए 66 नंबर क्वेश्चन, विज्ञान में डीएनए का पूरा नाम क्या है? तो आपको याद होना चाहिए डीऑक्सीराइबो, डीऑक्सीराइबो एक साथ, न्यूक्लिक एक साथ और एसिड एक साथ। तो डीऑक्सीराइबो न्यूक्लिक एसिड, ये तीनों को आप, यह क्या है, डीएनए का फुल फॉर्म है भी है। अब देखिए 67, भारत की सबसे बड़ी झील कौन सी है? तो आपको याद रखना होगा क्या है, चिल्का झील है। भारत की सबसे बड़ी झील चिल्का झील। अच्छा, बिहार के पहले राज्यपाल कौन थे? तो बिहार के पहले राज्यपाल जयराम दास दौलत राम थे। जयराम दास दौलत राम थे। बिहार के पहले सीएम कौन थे? कमेंट में बताएंगे, अभी मैंने बताया थोड़ा देर पहले। 69 नंबर क्वेश्चन, भारत का सबसे लंबा पुल कौन सा है? तो लम, सबसे लंबा पुल भूपेन हजारिका सेतु यानी भूपेन हजारिका पुल है। आपको याद रखना होगा कि जो हमारा चैनल है, हमारे चैनल पे BIHARDAROGA का, BIHARDAROGA का यानी बिहार एसआई का, बिहार एसआई का आप यहाँ पे पूरा सीरीज को कंप्लीट करवाया जाएगा, यानी सारे सब्जेक्ट को कंप्लीट करवाया जाएगा। तो आप हमारे चैनल से जुड़े रहें जिससे कि आपको सीरीज का टोटल वीडियो आपके पास पहुंचता रहे नोटिफिकेशन में और अच्छे क्वालिटी में कंप्लीट करवाया जाएगा। यानी अगर आप Bihar police और BIHARDAROGA की तैयारी कर रहे हैं तो आपको बहुत ज़्यादा इसके लिए क्या है, बहुत ज़्यादा आपके लिए इंपॉर्टेंट होने वाला है ये चैनल। साथ ही अगर आप एसएससी, जीडी या एसएससी का कोई भी एग्ज़ाम या एलडीसी का एग्ज़ाम दे रहे हैं तो बिल्कुल आए आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट हो, यानी आप जो भी रेलवे, एसएससी, जीडी यानी कोई भी सी प्लस डी ग्रेड का एग्जाम का तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए ये चैनल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि इस पे एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के साथ साथ पूरा सीरीज ही कंप्लीट करवाया जाएगा, यानी टोटल चैप्टर वाइज मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ। अब देखिए भारत का सबसे लंबा पुल कौन सा है? तो भूपेन हजारिका पुल है। 70 नंबर क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय का मुख्यालय क्या है?
हेग में है, हेग में है, आपको याद होना चाहिए कहाँ पे है, नीदरलैंड में है। चलिए इकहत्तर नंबर क्वेश्चन 71, राष्ट्रपति का चुनावी चक्र कितने वर्षों का होता है? तो कितने वर्षों का? 5 वर्ष का होता है, आपको याद रखना होगा। चलिए आप लोग बताएंगे कि राज्यसभा में जो लोग होते हैं उनका कितने साल का कार्यकाल होता है, ठीक है, आप ये भी बताएंगे। अब देखिए 72 नंबर क्वेश्चन, भारतीय क्रिकेट टीम का कप्तान कौन है? तो आपको याद होना चाहिए रोहित शर्मा है। 73 नंबर क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय गीत कौन सा है? तो वंदे मातरम क्या है, राष्ट्रीय गीत है, राष्ट्रीय गान आपको याद होना चाहिए। चलिए अब नेक्स्ट 75 नंबर क्वेश्चन, भारत के किस नगर को सिल्क सिटी के नाम से जाना जाता है? किसको? भागलपुर को किस नाम से जाना जाता है? तो सिल्क सिटी के नाम से जाना जाता है। मैनचेस्टर ऑफ इंडिया कौन है, ये भी आप बताएंगे। चलिए 76 क्या है, पहली भारतीय महिला राष्ट्रपति कौन थी? सबसे पहली भारतीय महिला राष्ट्रपति कौन थी? तो आपको याद रखना है प्रतिभा पाटिल थी। चलिए 77 नंबर क्वेश्चन, गांधी जी के नॉन कॉपरेशन मूवमेंट की शुरुआत कब हुई थी? तो 1920 में, 1920 में हुई थी, आपको याद रखना होगा। अब देखिए 78 नंबर क्वेश्चन, बिहार का प्रमुख कृषि उत्पाद कौन सा है? तो आपको याद रखना होगा चावल है। 79 नंबर question, house of Commons का अध्यक्ष कौन होता है? तो आपको याद रखना होगा स्पीकर। कहाँ पे हाउस ऑफ कॉमन्स है ये भी आप लोग क्या बताएंगे, हाउस ऑफ कॉमन्स किसको कहते हैं इसके बारे में आप जरूर कमेंट में बताइए। चलिए 80 नंबर क्वेश्चन, भारत का सबसे पुराना ऐतिहासिक स्थल कौन सा है? तो हड़प्पा क्या है, सबसे पुराना ऐतिहासिक स्थल है। 81 नंबर क्वेश्चन, भारत के स्वतंत्रता संग्राम का प्रमुख आंदोलन कौन सा था? तो असहयोग आंदोलन क्या था, सबसे प्रमुख आंदोलन था क्या, भारत के स्वतंत्रता संग्राम का। 82 नंबर क्वेश्चन, स्वतंत्रता संग्राम के नेता चंद्रशेखर आजाद का असली नाम क्या था? तो असली नाम किनका, चंद्रशेखर आजाद का, तो चंद्रशेखर तिवारी था। 83 नंबर क्वेश्चन, बिहार में मिथिला का प्रमुख शहर कौन सा है? तो मिथिला का प्रमुख शहर, शहर बोला जाता है दरभंगा प्लस मधुबनी को, इसको द्विध्रुव माना जाता है, द्विध्रुव माना जाता है किसको, दरभंगा और मधुबनी को। 84 नंबर क्वेश्चन, भारत का सबसे ऊंचा जलप्रपात कौन सा है? तो कुचिकल जलप्रपात क्या है, सबसे ऊंचा जलप्रपात है। 85 नंबर क्वेश्चन, भारत के सबसे बड़े टैंक की लंबाई, भारत का सबसे बड़े टैंक की लंबाई 10.6 मीटर है, आपको याद रखना होगा। नाम क्या है, अर्जुन टैंक। अब देखिए 86 नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बिहार में गंगा नदी के किनारे कौन सा प्रमुख शहर स्थित है? तो आपको याद रखना बिहार में पटना क्या है हमारा स्थित है। अब देखिए 87, कभी कभी क्या होता है ना कि ऑप्शन को चेंज कर देता है, पटना नहीं देगा, तो आप लोग उसके अकॉर्डिंग देख लीजिएगा, ठीक है। मैं वैसे कंप्लीट करवाऊंगा मैप एक बार। अब 87 नंबर क्वेश्चन, भारत का सबसे बड़ा ग्लेशियर कौन सा है? तो आपको सियाचिन ग्लेशियर क्या है, सबसे बड़ा ग्लेशियर है। अब 88 नंबर क्वेश्चन, सांस्कृतिक धरोहर के संरक्षण के लिए कौन सा संगठन जिम्मेदार है? तो सांस्कृतिक धरोहर के संरक्षण के लिए कौन सा संगठन जिम्मेदार है? तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण जो है उसके लिए क्या है जिम्मेदार, यानी सांस्कृतिक धरोहर को किसको काम दिया गया? तो भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण, जिसको एएसआई क्या बोला जाता है शॉर्ट फॉर्म में।
89 नंबर क्वेश्चन, किस वर्ष में बिहार राज्य को पुनर्गठित किया गया था? तो याद रखना है 2000 में क्या किया गया था? बिहार राज्य को पुनर्गठित किया गया था, साल 2000, साल 2000, ठीक है ना। उन 90 नंबर क्वेश्चन जो है, भारत का सबसे बड़ा समुद्री तट कौन सा है? तो भारत का सबसे बड़ा समुद्री तट किसका है? तो गुजरात का है। तो ये रहा आपका 90 क्वेश्चन मैंने करवा दिया है। ये था लेवल क्या था आपको याद रखना होगा, जीरो लेवल था, यानी जीरो लेवल था। ये सबसे इजीएस्ट क्वेश्चन है। आगे भी जो क्वेश्चन करवाया जाएगा ये इससे हार्ड रहेंगे, लेकिन लेवल क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, इससे थोड़ा सा हार्ड रहेगा क्वेश्चन। और लेवल जो क्वेश्चन का उठने के साथ साथ कहीं ना कहीं बहुत अच्छे क्वेश्चन आपको दिखेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो बिल्कुल लाइक और सब्सक्राइब चैनल को जरूर करें, साथ ही बेल आइकन को दबाएं जिससे कि हमारा नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मौजूद पे मिल सके। अब मिलते हैं हम लोग नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, जब तक के लिए जय हिंद।